तो दोस्तों ऐसा हुआ कि मंगल को दंगल हो गया। जहर घोलते हैं ना फॉरेन कंट्री से कि भारत कश्मीर में ये गलत कर रहा है और इतने लाख लोग मार दिए, करोड़ लोग मार दिए, पचास करोड़ लोग जो झूठ बोलते रहते हैं बाहर सोशल मीडिया, वो सारे के सारे Turkey में रहते हैं। कुछ रहते हैं यूएस में, कुछ रहते हैं इंग्लैंड पर, पर ज़्यादा Turkey में रहते हैं और Turkey की गवर्नमेंट के शय में रहते हैं। एर्दोगान ने इनको शय दे रखी है और एर्दोगान का सिर्फ एक ही मकसद है और उसका मकसद यह है कि भारत के ऊपर प्रेशर बनाओ। कश्मीर से कोई लेना देना थोड़ा ना उसका, भारत के ऊपर प्रेशर बनाओ किसी तरीके से कि भारत परेशान हो जाए, फिर Turkey से कॉम्प्रोमाइज करे, फिर Turkey फायदा उठा पाए यू नो इस पूरे मामले का। तो Turkey ने ये चार पांच अपने ये पाल रखे हैं, पालतू कुत्ते टाइप के, जो यहां से गए हैं, जो भारत के खिलाफ जहर घोलते हैं। ठीक है,
तो दोस्तों आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, आपको पता होगा Turkey का थोड़ा सा स्टैंड बदला है कश्मीर को लेकर। हालांकि कश्मीर को लेकर उनका ऐसा कोई स्टैंड खास नहीं बदला है, लेकिन अब थोड़ा जो पिछले बार जो बोला था उससे कुछ अलग लग रहा है। और इसके पीछे की वजह बेसिकली है भारत साइप्रस इशू को बहुत ज़्यादा उठाने की बात कर रहा था, इस वजह से मुझे ऐसा लग रहा है ऐसा कुछ सीन क्रिएट हुआ है। साइप्रस आप समझ सकते हो, साइप्रस के बारे में आप जाकर पढ़ें, आपको पता चलेगा। और बेसिकली ये बहुत पुराना इशू है, ऑटोमन एम्पायर से निकलता है ये इशू। उसके बारे में वीडियो के लास्ट में करते हैं बात, पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर डिटेल में बात। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल।
आ, जहर घोला था कश्मीर को, लेकिन ये जो स्टेटमेंट है Turkey का ये थोड़ा सा न्यूट्रल सा है। मतलब इसमें बोला है कि हाँ अमन शांति होनी चाहिए, इस टाइप की गोल गोल बात करी है। और क्योंकि नरेंद्र मोदी जी से पहले मिले थे समरकंद में, जो समरकंद में पंद्रह या सोलह सितंबर को जो हुआ था एससीओ का समिट समरकंद में, वहां पे मोदी जी से मिले थे। मोदी जी ने टाइट वाइट करा होगा इसको कुछ, ये एर्दोगान को। तो ये बोला कि जयशंकर साहब का बयान था कि wide ranging conversation that covered the Ukraine conflict, food security, G twenty process, global order, NAM and Cyprus. तो ये सब जयशंकर साहब ने बोला कि इनसे तुर्की से बात हुई थी, एर्दोगान से ये बात हुई थी उधर। अब प्रॉब्लम ये है कि Turkey ने 2021 में जो जहर घोला था वो क्या था, मैं पढ़ के आपको बता रहा हूं ये सब चीजें, फिर इसका विश्लेषण होगा। We maintain our stance in favor of solving the ongoing problem in Kashmir for 74 years through dialogue between parties and within the framework of the relevant United Nations resolution. यानी कि वही पाकिस्तान के गाने गाना, यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन, वही पाकिस्तान का, पाकिस्तान गया होगा Turkey के पास, जैसे आप पैर वैर पकड़ लिया Turkey के कि ऐसे भी मुसलमान थे तो भी मुसलमान, कुछ तो करो अपने लिए, भीख मांगनी याद है, इसमें भीख मांग ली होगी, तो Turkey ने बयान दाग दिया। खैर 2020 में Turkey ने क्या बोला था, the Kashmir conflict which is also the key to stability and peace of South Asia is still a burning issue. We are in favor of solving the issue through dialogue within the framework of the United Nations resolution, especially in line with the expectations of the people in Kashmir. अच्छा, Expectation of the people in Kashmir, जो कश्मीर के लोग उम्मीद करते हैं उसके हिसाब से, जो उनकी एक्सपेक्टेशन है, जो उनके ख्वाहिशात हैं, जो उनकी उम्मीद है, उसके हिसाब से कश्मीर का मामला सॉल्व होना चाहिए। यह बयान है 2020 का। और 2019 में अर्दोगान कहते हैं, in order for the Kashmiri people to look at a safe future together with their Pakistani and Indian neighbours, it is imperative to solve the problem through dialogue, blah blah blah, justice, equality, not through clashes. अब आप देखिए 19, 20, 21 में अर्दोगान ने क्या बोला और 22 में अचानक अर्दोगान की पिच नीचे हो गई, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत का भी पेशेंस खत्म हो गया। मुझे ऐसा लगता है इस मामले में कि थोड़ा सा अब समय आ गया है कि Turkey को ना सजा देनी पड़ेगी। Turkey needs to be punished and Erdogan needs to be punished, क्योंकि क्या होता है कि अगर ये लोग लगातार कुछ ना कुछ करते रहेंगे और आप उसका जवाब नहीं देंगे, ये लोग समझते हैं कि ये कमजोर हैं। और मुझे ऐसा लगता है this is the right time to punish Turkey. थोड़ा सा सजा, जैसे बच्चे को एक जमाने में, आजकल तो पिटाई विटाई नहीं होती स्कूल में, हम लोगों को तो काफी हुई, कि बच्चे को यहाँ से बेंच से पड़ता था ना हाथ में, जब उसकी चीख निकलती थी, वो थोड़ा सा Turkey को सजा देने के टाइम आ गया है। Turkey should be punished. और कैसे पनिश करें? एक तो ये जितने भी वहां पे जहर वाले सांप बैठे हैं जो कश्मीर से गए हैं, वहां पे 4-5 लोग हैं, ये 5-6 लोग 7 लोग हैं तो वैसे 25-30, लेकिन खास खतरनाक वाले सांप 5-7 ही हैं। इनका India में आप बैन लगा दीजिए, India में बैन लगा दीजिए आप कि ये India नहीं आ सकते, तुम रहो बेटा Turkey, वहीं पे जियो, वहीं पे मरो, ट्विटर पे तुम्हें जो करना है करो, तुम India नहीं आ सकते। India आते थे एक डेढ़ साल पहले भी India आए हैं ये, इनका India आना बैन कर दीजिए। मैं आपको बताता हूं न्यूट्रलाइज हो जाएंगे। पहली चीज ये कर सकते हैं हम। दूसरी चीज ये कर सकते हैं कि आप बॉलीवुड को ये बोलिए कि अगली बार अगर तुमने Turkey में फिल्म शूट करी तो सेंसर बोर्ड तुम्हें सर्टिफिकेट नहीं देगा, और ना तुम्हारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स में जो तुम्हारी वेब सीरीज बनती हैं या फिल्में बनती हैं वो रिलीज करेंगे। Bollywood should be banned from going to Turkey because Bollywood is a huge source of revenue for Turkey. तीसरी चीज, आप इंडियन सिटीजन्स को एडवाइजरी पास कर दीजिए कि Turkey जाने की जरूरत नहीं है आपको, छुट्टियां मनाने के लिए बड़े बड़े डेस्टिनेशन वेडिंग्स होती हैं इस्तांबुल में, ये सब बंद करिए, don't go to Turkey. आप Turkey के ऊपर दोबारा प्रेशर बनाइए। और जो चीजें हैं जो Turkey को दुख देती हैं, ऐसी बात नहीं कि Turkey को कुछ चीजें दुख नहीं देती, बड़ी बड़ी हैं, कुर्द हैं वहां पे जो Turkey के साथ भिड़े पड़े हैं, और भी लोग हैं जो भिड़े पड़े हैं। यहां पे काफी एक लंबी लिस्ट है, है ना, कि, अ, बहुत जरूरी है कि ये जो infrastructure projects companies in India कहते हैं, ये हिंदुस्तान टाइम्स का एक आर्टिकल है जिसे मैं पढ़ रहा हूं।
कि infrastructure project companies in India have increasingly turn to Turkish subcontractors और Turkey is making a big push to attract Indian tourist. देखिए ये जो इंडियन कंपनीज हैं वो टर्किश सब कॉन्ट्रैक्टर्स को ला रही हैं। अब काम इतना ज्यादा है भारत में, हाईवेज बन रहे हैं, सुपर हाईवेज बन रहे हैं, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो रहा है, तो आपको बाहर से एक्सपर्टीज तो चाहिए कि आओ तुम सब कॉन्ट्रैक्ट करो। मेन ठेकेदार ही नहीं, छोटा ठेकेदार, सब कॉन्ट्रैक्टर, हल्का ठेकेदार। ये टर्किश कंपनीज को आपको इनके लिए आना मुश्किल कर देना। आप सीधे तो मना नहीं कर सकते, लेकिन आप इनके लिए जिंदगी यहां पे नर्क कर सकते हैं। आपको Turkey, देखिए Turkey जब कश्मीर बोले Turkey को सजा मिलनी चाहिए। जैसे बच्चे के हाथ में वो डंडा पड़ता था ना एक जमाने में, आज से 20-25 साल पहले, आजकल तो नहीं पड़ते, वो डंडे पड़ने चाहिए। Turkey को पता होना चाहिए कि मुंह से कश्मीर निकलेगा तो दर्द होगा। वो हमने दर्द नहीं दिया Turkey को ना, इसलिए Turkey को थोड़ा ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट होता है Turkey, तो इसको सेट करना पड़ेगा। अब मैं आता हूं दूसरी चीज पे दोस्तों। मैंने एक बार पहले बोला था ना आपको कि अ, बिलावल भुट्टो फूड सिक्योरिटी की कॉन्फ्रेंस के लिए गया था यूनाइटेड नेशंस, और वहां पे फूड सिक्योरिटी की जगह वो, अ, उसने, अ, कश्मीर की बात कर दी। ये भाई अभी भी नहीं सुधरा ये बिलावल भुट्टो, इसका फिर से दिमाग उल्टे डायरेक्शन में चल रहा है। ये इसने फिर जाके अभी दोबारा गया है, इसने फिर कश्मीर का राग नॉर्वे के एक मिनिस्टर से इसने बात करी है वहां पे कि जी कश्मीर के बारे में। नॉर्वे क्या करेगा भाई कश्मीर के बारे में? कहां नॉर्वे, कहां पाकिस्तान, कहां Hindustan, and Kashmir belongs to India. Norway क्या करेगा? सबसे भीख मांगते हैं, ये कहते हैं चलो तुम पैसे नहीं दे सकते तो कश्मीर के बारे में बयान दे दो। यार ऐसा थोड़ा ना होता है। मैं पाकिस्तानी भाइयों बहनों से कहना है, ऐसा थोड़ा ना कि मांग मांग के आप, आपकी आइडियोलॉजी भी मांगे की है, आपका खाना भी मांगे का है, आपके कपड़े जो चाय टी is fantastic वो भी मांगे की है, यार हर चीज मांगे की। पूरा मुल्क अगर सब मांग के ही चलाना था तो फिर भारत से अलग क्यों हुए? अब ये देखो फिर जाके इसने बकवास करी वहां पे, कोई बात नहीं, बच्चा है, बावला है थोड़ा सा, लेकिन fact of the matter is इन्होंने फिर नॉर्वे से जाके बकवास करी। ये आपने देख लिया दोस्तों, ये बिलावल भुट्टो की ये तारीफ है। बिलावल भुट्टो ने ऐसा क्यों करा, जरा इसका विश्लेषण कर लें। बिलावल भुट्टो को कश्मीर से कोई लेना देना है नहीं दो रुपए का। उसकी तरफ से आग लगे सैलाब आए उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तो अरबपति बाप का बेटा है। पर बात यह है कि इमरान खान ने, इमरान खान ने देखो पहले एससीओ में तो चाइना ने डंडा मारा कि बेटा ये तुम्हारे पापा का समिट है, अब्बू जी का, यहां पे तुम बकवास मत कर देना, भारत गुस्सा हो जाएगा।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया बात हो रही है पाकिस्तानी मीडिया में Turkey को लेकर। हालांकि major gaurav Arya ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया किस तरीके से। बेसिकली आपको बता दें, Turkey को लेकर भारत हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, यहाँ के मुसलमानों का रूहानी एक प्यार है। रीज़न आपको पता है, मुस्लिम उम्मा, खिलाफत, फलाना ठिकाना सब वहीं से हुआ था, तो इस वजह से इन लोगों के अंदर एक बहुत ज़्यादा खासा प्यार है। अगर आप आज़ादी के पहले की एक इमेज उठाएं, 1921 के आसपास खिलाफत आंदोलन के लिए भारत में, मतलब ओवरऑल जो इंडिया था, यहाँ पर बहुत सारे मुसलमान निकले थे और Turkey में जो हटा दिया गया था उसके ख़िलाफ़ निकले थे खिलाफत, और उसमें गांधी जी गांधी जी ने भी पार्टिसिपेट किया था। आप अगर पढ़ें आप उस बात को लेकर तो गांधी जी को उस टाइम पे काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया गया था। तो ये चीज़ें मतलब आप समझें कि भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश के मुसलमान Turkey को लेकर एक खासा रूहानी प्यार रखते हैं। इवन तैयब एर्दोगान की कई लोग डीपी भी लगा कर रखते हैं और बहुत उन्हें बहुत बड़ा लीडर समझते हैं। हालांकि अरब बिल्कुल Turkey को लेकर एक अलग हेट है उनके अंदर, उसके पीछे की भी एक हिस्ट्री है, हालांकि वो टॉपिक नहीं है। रही बात कश्मीर की, तो आप समझ सकते हो यार दोस्तों, अभी बिलावल भुट्टो कश्मीर को लेकर यूएन में जाकर रोया है। इनके देश की हालत ये है कि इनका अस्सी प्रतिशत जो देश था वो फ्लड में डूब चुका था। उसके बाद आपको पता फ्लड के बाद सिचुएशन कब पता चलती है, फ्लड के बाद सिचुएशन पता चलती है जब एक आध महीने में पूरा नॉर्मल हो जाता है, तब पता चलता है कि नुकसान कितना हुआ, कितने लोग का क्या क्या हुआ। तो ये अब चीज़ें पता चल रही है पाकिस्तान में हालात बहुत ख़राब हैं। लेकिन उसके बावजूद ये लोग चाहें कि वहाँ पे कुछ रिलीफ और मांगें, ये करें वो करें, इनको कश्मीर के लिए रोना है। तो आप समझ सकते हो यार, ये पाकिस्तान का कोई विज़न नहीं है। इनके जो भी लीडर हैं, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे अपोजिशन के लीडर हो, अगर वो इस, और चाहे वो पाकिस्तान की जो मेन पावर है आर्मी हो, वो इसी तरीके की बात करेगी तो इनका कुछ नहीं होने वाला है। आपको क्या कहना है इस टॉपिक के बारे में, प्लीज़।